Hello friends, welcome back to our channel Balraj Trading Tech. So guys, आज के इस वीडियो में nifty बैंक का nifty 50 का एनालिसिस करने वाले हैं कल के लिए। सो, Nifty का जो क्लोजिंग मिला है वो मिला है 24,200 में। लास्ट के टाइमिंग पे Nifty ने थोड़ा सा यहाँ पे हम लोगों को शॉर्ट कवरिंग के जैसा मोमेंटम, शॉर्ट कवरिंग ही बोल सकते हैं, शॉर्ट कवरिंग यहाँ पे Nifty ने हम लोगों को लास्ट के टाइमिंग पे दिखाया है। दिन भर बियरिश था, उसके बाद में फिर वो रुक गया। आफ्टर जब वो रुका तो वो सपोर्ट के ऊपर बेसिस बनाने लग गया और जब उसने बेसिस बनाना स्टार्ट किया तो वहाँ से उसने एक अपसाइड का मोमेंट दिखाना भी शुरू कर दिया। ठीक है, अभी Nifty को देखा जाए तो Nifty रेड कैंडल के अंदर ग्रीन कैंडल है। ऐसा नहीं कि यहाँ से फुल ऑन बियरिश हो, फुल ऑन बुलिश हो गया। एक कैंडल देख के पूरा बुलिश भी नहीं हुआ है। अभी भी जो ग्रीन कैंडल बना है वो रेड कैंडल के अंदर में है। ठीक है, वो इनसाइड कैंडल है। अब कल हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या रहेगा, कल क्या मैटर कर रहा है हम, हम लोगों के लिए? कल मैटर ये कर रहा है कि Nifty को 24,300 के ऊपर रहना चाहिए। 24,300 और 24,333 ये जो रेड कैंडल है इसका जो हाई है वो बहुत मैटर करेगा। मार्केट को जो बियरिश ट्रेंड में रहता, रहता, रहता है और रहना होता है, आगे भी रहना होता है। अभी तो बियरिश ट्रेंड के अंदर ही है, बट इसको अगर कंटिन्यू बियरिश ट्रेंड में रहना होगा तो ये रेड कैंडल के हाई को नहीं निकालता, रेड कैंडल के हाई को नहीं निकालेगा और वहाँ जाके वापस पलटी मार सकता है अगर इसको नीचे आना है तो। अगर नीचे आना है तो ही, बट ये अगर ऊपर जाना चाहता है तो फिर ये 24,333 के ऊपर सोचना। अपसाइड के लिए किसके ऊपर, 24,333 के ऊपर। देखो गाइज, आज यूएस का इलेक्शन का रिजल्ट आ जाएगा 5 तारीख है, तो उनका भी आज मार्केट अभी ओपन होगा। ठीक है, तो उनका यहाँ पे अभी कौन जीतेगा, मार्केट क्या रिएक्ट करता है उनकी उस कंडीशन के ऊपर। ठीक है, ट्रंप आते या कमला हैरिस जी आते, जो भी आएंगे उनके हिसाब से मार्केट कैसे रहेगा वो देखना पड़ेगा। उनका मार्केट बहुत बड़ा अगर मूवमेंट कर देता है तो उसका इम्पैक्ट अपने मार्केट के ऊपर हम लोगों को पड़ते हुए देखने को मिल सकता है। ठीक है, अगर हाँ बहुत बड़ा गैप अप खुल जाता है अपना मार्केट या फिर बहुत बड़ा गैप डाउन खुल जाता है तो उस कंडीशन में भी हम लोगों को पेशेंस रखने पड़ेंगे। हमारा तो एक कंडीशन है कि Nifty को ऊपर की साइड में 24,333 के ऊपर सोचो या फिर 24,333 के पास में ही वही लेवल पे अगर रेजिस्टेंस बनाना स्टार्ट कर देता है, यानी कि उसी लेवल के पास जाके डबल टॉप बनाता है या वहाँ पे ही बेयरिश कैंडल फॉर्म होती है, देन फिर वो अपना ट्रेंड कंटिन्यू करेगा। एंड उनका मार्केट अगर न्यूट्रल रहा, दोनों साइड मोमेंटम करके अगर फ्लैट क्लोजिंग कर देता है तो अपने मार्केट के ऊपर ज़्यादा असर हम लोगों को देखने को नहीं मिल सकता। हाँ ठीक है, इतना बात इसका क्लियर है। अभी इसका हम वीक, अभी तो 2 दिन हो गया है और वीक में कैंडल रिजेक्शन ले रही है नीचे जाके। एग्जैक्ट सपोर्ट लेवल का बात किया जाए तो यहाँ पे twenty four, twenty three thousand nine hundred, eight hundred का सपोर्ट एरिया है। उसके बाद का अगला सपोर्ट एरिया देखने को मिल रहा है 23,500 के पास में, 23,500 के पास में यहाँ पे हम लोगों को अगला सेलिंग का एरिया देखने को मिल रहा है। बहुत अच्छा सा मार्केट ने यहाँ पे डीप बनाया, बहुत अच्छा सा मार्केट यहाँ पे नीचे आया है। ठीक है, अपने हाई के पास से। बस अभी डीप पे जितना सपोर्ट बनाएगा उतना वो हमारे लिए बेस्ट रहेगा आगे के लिए, ठीक है। अभी आप यहाँ पे भी देखोगे तो मार्केट ने एक डीप लिया था रन करने से पहले, उसके बाद मार्केट ने एक मस्त सा रैली किया। अभी यहाँ पे अगेन एक डीप ले रहा है मार्केट, सो अगेन रैली करना है तो कर दे यहाँ से, वरना फिर मार्केट क्या करेगा, इस हाई को टेस्ट करने के लिए भी आ सकता है। ये जो हाई है ना, इसका भी टेस्ट यहाँ पे पॉसिबल हो सकता है। वीक में भी अगर हम देखते तो छोटा सा यहाँ पे गैप पेंडिंग नजर आ रहा है। अगर कुछ बड़ा रीज़न रहता है तभी nifty हम लोगों को 20,300 देखने को मिल सकता है इसके आसपास, ठीक है। वीक में भी गैप हम लोगों को पेंडिंग दिख रहा है, मंथ में वो गैप नहीं दिखेगा, बट वीकली और डेली में वो गैप हम लोगों को देखने को मिल रहा है। बट फिलहाल अगर मार्केट यही से अगर रिवर्सल ले ले अपसाइड के लिए तो फिर यहाँ से अगेन बाइंग का चांसेस रहेगा, ठीक है। बट अभी क्या है, मार्केट ने एक डब्ल्यू पैटर्न बनाने का कोशिश किया, बट जैसे कि मैंने आप लोगों को समझाया कि अगर इसको ऊपर जाना है तो 24,333 का रेजिस्टेंस लेवल को इसको ब्रेकआउट करना पड़ेगा, तो ही nifty अपसाइड के लिए ठीक रहेगा, तभी ये डब्ल्यू पैटर्न वगैरह जो दिख रहा है वो काम करेगा एक्चुअल में, ठीक है। आप देखोगे कि यहाँ पे भी मार्केट ने बेसिस या डब्ल्यू पैटर्न के जैसा बनाया था, बट मार्केट ने क्या किया, रेजिस्टेंस को निकालने से पहले ही मार्केट अगेन सेलिंग में आ गया। ओके, सो अभी भी वही डब्ल्यू पैटर्न है। अगर ये ऊपर जाके गैप अप खुलता है, वापस रेजिस्टेंस बनाता है, तो वापस नीचे की साइड में मोमेंटम दिखा सकता है, बिकॉज ओवरऑल ट्रेंड अभी भी बियरिश है। और बियरिश तब तक रहेगा जब तक 24,377, 24,444 इसके ऊपर मार्केट सस्टेन करना स्टार्ट नहीं कर देती। इन सिंपल वर्ड चौबीस हज़ार पाँच सौ, पाँच सौ, twenty four thousand five hundred एक रेजिस्टेंस एरिया, उसके ऊपर जब nifty सस्टेन करना स्टार्ट कर देगा ना, तो फिर वहाँ से समझ लेना कि मार्केट अब यहाँ से चेंज हो रही है और बियरिश में से हम बुलिश में शिफ्ट हो रहे हैं, यानी कि चेंज ऑफ कैरेक्टर वहाँ पे हम लोगों को देखने को मिलेगा। अभी तो क्या है, यहाँ पे रेजिस्टेंस बनाया, अगेन हम लोग गैप अप खुले, अगेन हम लोग गिर गए, अगेन nifty ऊपर खुला, अगेन nifty यहाँ पे ऊपर जाता है, रेजिस्टेंस बनाता है तो nifty वापस गिर सकता है, ठीक है। डब्ल्यू पैटर्न वगैरह तब अच्छे से काम करेंगे जब रेजिस्टेंस लेवल का ब्रेकआउट आएगा। रेजिस्टेंस लेवल का ब्रेकआउट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अभी तो मार्केट ने लास्ट के टाइमिंग पे बहुत अच्छा सा एक मोमेंटम किया है, बट रेजिस्टेंस निकालना उतना ही इंपॉर्टेंट है अगर ये सच में अच्छा मोमेंट करना चाहता है तो, ठीक है। यहाँ पे nifty बैंक लगाते हैं। हाँ, मैं वीडियोस को कभी लाइक करने का बोलती नहीं हूँ, सो एवरीवन लाइक कर देना वीडियोस को, ठीक है। आप लोगों का लाइक भी उतना ही इंपॉर्टेंट होता है मेरे लिए, मोटिवेशन मिलता है यार कि आप लोग सपोर्ट कर रहे हो ऐसा। अभी आप nifty बैंक को ही देख लो, nifty बैंक भाई साहब रेंज के अंदर घूम रहा है, ये रेंज के अंदर ऐसा ही चलता रहेगा, कभी ऊपर कभी नीचे, ठीक है। ये रेंज के बाहर इसको किसी साइड में निकलना चाहिए। जब भी ये इस रेंज के बाहर निकलेगा गाइस, हम लोगों को एक अच्छा सा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। अभी हम एक रेंज के अंदर है, सपोर्ट तक आते ऊपर जाते हैं, अगेन थोड़ा नीचे आते हैं, अगेन अभी ऊपर जा रहे हैं। अभी इसके लिए भी इंपॉर्टेंट है 52,555 का लेवल। अगर nifty बैंक अच्छा मूवमेंट करना चाहता है तो nifty बैंक को क्या करना चाहिए, अपना रेजिस्टेंस लेवल का ब्रेकआउट करना चाहिए, जो कि 52,555 का आ रहा है। अगर ये 52,555 के रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट करता है तो फिर अगेन ये अपना प्रीवियस जो हाई है उस तक पहुँच सकता है या उसको निकालने की ट्राई कर सकता है, ठीक है। बट इंपॉर्टेंट है कल वाला रिजल्ट, क्या अभी मार्केट वापस रेजिस्टेंस के पास जाके पलटी मार देती है या फिर कल रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट करती है, बिकॉज अभी nifty बैंक का क्लोजिंग 52,200 पे क्लोजिंग है। <clears throat> ओके, यानी कि कितना पॉइंट रहेगा, जस्ट 300 पॉइंट रह गए 500 तक जाने के लिए। अभी कल डिसीजन होगा, कल बहुत बड़ा दिन रहेगा तो समझ लो, बिकॉज रेजिस्टेंस ले लिया तो वापस मार्केट रेंज के अंदर कुछ होगा नहीं, कुछ बड़ा दिन नहीं रहेगा। बट अगर ब्रेकआउट कर दिया तो फिर समझ जाएंगे कि मार्केट यहाँ पे inverse head and shoulder pattern create कर दिया एंड अभी ये वापस रेडी हो गया अपना प्रीवियस हाई को निकालने के लिए, ठीक है। फिर यहाँ से मार्केट वापस रेडी हो जाएगा एटी एच जाने के लिए और एक रेजिस्टेंस लेवल देखने को मिलेगा 53,400, बट हज़ार पॉइंट का तो मोमेंटम मिल ही जाएगा ना अपसाइड में जब ये रिवर्सल करेगा तो। और आप वीकली का चार्ट देखोगे तो वीक में भी हम लोगों को कंसोलिडेशन दिख रहा है, हेड एंड शोल्डर तो है बाबा, बट वो हेड एंड शोल्डर का कब इनवर्स हेड एंड शोल्डर हो जाए उसका कोई बता ही नहीं सकते हम लोग, ठीक है। बिकॉज ऊपर की साइड में ब्रेकआउट कर देगा तो फिर काय का हेड एंड शोल्डर रहेगा, वो इनवर्स हेड एंड शोल्डर हो जाएगा। और बियरिश का कंडीशन तो सिंपल होता है, बियरिश में जब मार्केट रहता है हेड एंड शोल्डर का बियरिश कब एक्टिव होता है, जब ये ब्रेकडाउन करता है इस वाले नेक लाइन का और जब उसको रिटेस्ट करता है तो वो सेलिंग काफ़ी खतरनाक रहती है, ठीक है। बट अभी के फिलहाल हिसाब से मार्केट तो कंसोलिडेट कर रहा है ना, बियरिश हेड एंड शोल्डर बनाया ना बुलिश बनाया है। बुलिश तब रहेगा जब इसको तोड़ेगा 52,555 को, बियरिश तब रहेगा जब इसको तोड़ेगा 50,400 को, ठीक है। आज तो लास्ट टाइमिंग पे हालात बदल दिए, वक्त बदल दिया, पूरा जज्बात ही बदल दिया। आज लास्ट टाइमिंग पे पूरा नीचे आ रहा था और नीचे आते आते एकदम से मार्केट ने सपोर्ट लगाया और अपसाइड में चला गया, ठीक है। ऑपरेटर का भी गेम बहुत खतरनाक रहता है, इसलिए संभल के चलो एकदम से। अभी तो इसके पास रेजिस्टेंस लेवल इधर आ रहा है ऊपर की साइड में, यहाँ से अगर ये 555 जाता है और वहाँ पे रेजिस्टेंस लेता है गाइस तो वापस सेलिंग का मौका देखने को मिल जाएगा। बट अगर इसको यहाँ पे कंसोलिडेट करता है एंड देन ब्रेकआउट करता है तो फिर बहुत सही मोमेंटम हम लोगों को अपसाइड में देखने को मिल सकता है, बिकॉज लास्ट के सपोर्ट को तोड़े बिना ही मार्केट ने पलटी मारा है, करेक्ट। लास्ट के सपोर्ट को तोड़ा नहीं तोड़ा, उसके पहले सपोर्ट बनाया, हायर बेस फॉर्मेशन किया, यहाँ पे जो बेस फॉर्मेशन किया है उसके ऊपर हायर बेस फॉर्मेशन किया यहाँ पे। सो ये अगर यहाँ से भागता है रिवर्सल लेके तो फिर एक अच्छा सा मोमेंटम हम लोगों को इसमें देखने को मिल सकता है। इतना बात आपको ध्यान में रखना है। अभी तो हम रेंज में बड़े दिन से रेंज में लग गए, लगभग हम 1 अक्टूबर से, अभी 5 नवंबर है, एक महीने के ऊपर का हो गया कि हम रेंज में ही घूम रहे हैं। और रेंज में ना ट्रैपिंग ज़्यादा होता है, रेंज में नीचे आते आते ऊपर चला जाता है, ऊपर जाते जाते नीचे आ जाता है, ये दिक्कत आती है। सो रेंज में डिसीजन नहीं ले सकते हम, कंफर्म नहीं होता है कि रेंज में किस साइड में मोमेंटम आएगा। बस इतना बात अभी क्लियर है कि कल अगर ये यहाँ पे जाता है 52,555, यहाँ पे कंसोलिडेशन करता है, ब्रेकआउट करता है, तो अपसाइड में एक अच्छा मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिल सकता है। 53,500 लगभग हज़ार पॉइंट प्लस का मोमेंटम हम लोगों को यहाँ पे अपसाइड में देखने को मिल सकता है, ठीक है, अगर ये ऊपर की साइड में जाके ब्रेकआउट करता है तो ही, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करना, बाकी मैं लाइव में आपके साथ रहूँगी ही, जो भी कुछ मेरा व्यू रहेगा मैं आप लोगों के साथ ज़रूर से शेयर कर दूंगी। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू गाइस, जय हिंद, राधे राधे।